जब हम कंटेंट ऑप्टिमाइजेशन की बात करते हैं तो हम, हमने ये देखा कि हम कीवर्ड रिसर्च करते हैं और उस, वही कीवर्ड रिसर्च करने के बाद हम ग्रुप्स बनाते हैं और ग्रुप्स को हम अपने कंटेंट में यूज़ करते हैं। लेकिन गूगल सिर्फ आपके कीवर्ड्स को ही नहीं देख रहा होता, वो पूरे कंटेंट को देख रहा होता है। इन पूरे कंटेंट में हमने सिर्फ अपने कीवर्ड्स यूज़ नहीं करने। अच्छी seo तब होती है जब आप कीवर्ड्स तो यूज़ करते ही हैं जो कि प्रोमिनेंटली हमने डेंसिटी उसकी मेंटेन करनी है, लेकिन आप अपने कीवर्ड्स को सपोर्ट करने के लिए कुछ रिलेटेड वर्ड्स भी यूज़ करते हैं। वो related words basically LSI words कहलाते हैं। LSI का मतलब लेटेंट सिमेंटिक इंडेक्स। ये बेसिकली इंग्लिश की एक रिटर्न जो है ये एल्गोरिथम है कि वो जब गूगल मेजर करता है आपको, वो इस बात को अंडरस्टैंड करता है कि किस तरह से आपने एक चीज़ की बात की और उस चीज़ से दूसरी चीज़ जुड़ी हुई है। सो लोग LSI को यानी कि लेटेंट सिमेंटिक इंडेक्स इन वर्ड्स को कंफ्यूज करते हैं सिनोनिम्स के साथ। सिनोनिम्स का मतलब डिफरेंट है। सो फॉर एग्जांपल हमारे मोबाइल स्टोर की एग्जांपल में मैं अगर मोबाइल मार्केट प्लेस या मैं मोबाइल स्टोर की जगह अगर मैं मोबाइल मार्केट प्लेस लिखूं तो वो सिनोनिम के तौर पे काउंट हो सकता है कि एक वर्ड की जगह दूसरी वर्ड जगह ले सकता है। लेकिन अगर मैं सिर्फ मोबाइल फ़ोन्स की बात करूं तो साथ जब आप बात करते हैं मोबाइल फ़ोन की तो गूगल इतना अंडरस्टैंड करता है कि अगर आप मोबाइल फ़ोन्स की बात कर रहे हैं तो उसमें एंड्रॉयड की बात भी हो सकती है, उसमें आईओएस की बात भी हो सकती है। जब आप आईओएस की बात कर रहे हैं तो उसकी कंपनी यानी कि एप्पल की बात भी हो सकती है। सो ऐसे कीवर्ड्स जो नॉर्मल, नॉर्मली जो है वो एक दूसरे के साथ पाए जाते हैं, उनको आप लेटेंट सिमेंटिक इंडेक्स वर्ड्स बोलते हैं। और ये इंपॉर्टेंट इसलिए है कि गूगल इससे भी जज करता है कि आपका पेज किस बारे में है। सो फॉर एग्जांपल, मैं आपको एग्जांपल देता हूं कि अगर आप बात कर रहे हैं मोबाइल फ़ोन्स की, तो जहां पर मोबाइल फ़ोन्स की बात हुई वहां एंड्रॉयड सॉफ्टवेयर की बात हुई, वहां पर आईओएस की बात भी हो सकती है, वहां पर एप्पल मोबाइल फ़ोन की बात भी हो सकती है। सो मोबाइल फ़ोन का मतलब यह है कि वो एक सर्टेन कैटेगरी से रिलेटेड है और सर्टेन कैटेगरी में कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जो फ्रिक्वेंटली यूज होते हैं। मोबाइल फ़ोन से हट के हम अपेरल में बात करते हैं। गारमेंट्स में अगर आप देखें जहां कुर्ते की बात हो रही है तो वहां पजामे की बात भी हो सकती है। सो अगर आप सिर्फ कुर्ता बेच रहे हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आपने पूरे पेज के ऊपर सिर्फ कुर्ता ही वर्ड बार बार यूज करना है। आप कुर्ते के साथ आप गारमेंट्स लिख सकते हैं, आप पजामा लिखेंगे तो वो कुर्ता पजामा एक सेंस बनेगी। गूगल को ये समझने में आसानी होगी कि ये कुर्ता जो बात हो रही है इसमें किस तरह की या किस चीज़ की बात हो रही है।
एक और बड़ा कंफ्यूजिंग वर्ड है जिसको बोलते हैं जावा। सो जावा अगर आप लिखें तो जावा बेसिकली इंडोनेशिया में एक आइलैंड का नाम भी है, जावा एक लैंग्वेज भी है जिसको जावा स्क्रिप्ट या जावा दोनों बोलते हैं, और फिर जावा कॉफ़ी भी है जो कि लोग पीते हैं। सो, जावा जब कोई लिखे तो गूगल कैसे अंडरस्टैंड करे कि जावा लोगों ने कौन सा सर्च किया है। सो बेसिकली इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए गूगल बाकी वर्ड्स को भी देखता है। जब आप जावा लिखेंगे, अगर वो आइलैंड की बात हो रही है तो आप टूरिज्म भी लिखेंगे। जब आप टूरिज्म लिखेंगे तो गूगल समझ जाएगा कि ये जावा बेसिकली इंडोनेशिया में जो एक जावा आइलैंड है उसकी बात हो रही है। लेकिन अगर आप फॉर एग्जांपल जावा के साथ लैंग्वेज बात करेंगे, कोडिंग की बात करेंगे, प्रोग्रामिंग की बात करेंगे, तो गूगल ये समझ जाएगा कि ये जो जावा है ये बेसिकली जावा लैंग्वेज है जो कि कंप्यूटर प्रोग्रामिंग की एक लैंग्वेज है जिसमें program लिखे जाते हैं। और इसी तरह से अगर आप जावा के साथ कॉफ़ी की बात करें, पीने की बात करें, तो गूगल समझ सकेगा कि जावा जो है ये कॉफ़ी वाला जावा है, ना कि कोई और जावा है। सो हमने ये Make श्योर करना है कि अगर हम मोबाइल फ़ोन की बात कर रहे हैं तो हम कोशिश ये करें कि हम उससे मिलते जुलते LSI keywords भी निकालें और जो है ना उनको हम उस उन पेजेस के ऊपर यूज़ करें। मुझे पता है अब आप ये पूछेंगे कि LSI keywords निकालते कैसे हैं। सो मैं आपके लिए उसके लिए भी एक हमने टूल ढूंढा हुआ है जो मैं चाहूँगा कि अगर आप उसको यूज़ करेंगे तो आप LSI keyword उसमें से निकाल सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं मोबाइल फ़ोन लिखूं तो कुछ इस तरह से LSI keywords निकलते हैं। इस टूल का नाम LSI graph है। ये एक पेड टूल है लेकिन ये कुछ फ्री सर्चेज देता है। इसके अलावा आप और भी टूल्स यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको लाइव डेमो इसी टूल का भी दिखाता हूं ताकि आपको ये समझ आ जाए कि किस तरह से आप इस टूल को यूज़ करते हुए रिलेटेड कीवर्ड्स यानी कि LSI keywords निकाल सकते हैं। जैसे कि आप मेरी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि मैंने LSI graph की Website विजिट की है। आप ये Website विजिट कर सकते हैं L S I graph dot com से, और जब मैं इसके ऊपर जाऊँगा तो मैं यहाँ पर अपना कीवर्ड लिखूंगा जो कि मोबाइल फ़ोन है। आप यहाँ पर जो भी कीवर्ड लिखेंगे उसके अगेंस्ट वो आपको सर्चेज दिखाएगा कि कौन से रिलेटेड कीवर्ड्स आप यूज़ कर सकते हैं। इसको मैं वेरीफाई करने के लिए यहाँ पर क्लिक करूँगा। जब आप इसको वेरीफाई कर लेंगे तो आप यहाँ से जनरेट का बटन प्रेस करेंगे तो वो मोबाइल फ़ोन के अगेंस्ट एक एनालिसिस करेगा और वो आपको बताएगा कि इस वर्ड के साथ नॉर्मली और कौन कौन से वर्ड यूज़ हो सकते हैं। जैसे कि आप मेरी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि अगर मैंने मोबाइल फ़ोन लिखा तो वो मुझे पॉसिबली LSI keyword दिखा रहा है जिसमें how to make a mobile, Samsung mobile, Samsung phone, mobile phones for sale, cheap mobile, मतलब डिफरेंट वर्ड जो ऑलमोस्ट एक दूसरे के साथ यूज़ होते हैं वो सब दिखा रहा है। अगर आप इसको स्क्रॉल करते जाएंगे तो काफ़ी आपको डिटेल्स में ये इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। सो आप कोशिश ये करें कि जब आप कोई पेज पे मोबाइल फ़ोन के अगेंस्ट ऑप्टिमाइज कर रहे हैं वो पेज, तो उसमें ये ये वर्ड्स भी यूज़ करें। जैसे कि आपने देखा कि LSI graph के ज़रिए मैंने रिलेटेड वर्ड्स निकाले जो कि LSI keywords कहलाते हैं, और मैं अगर अपना पेज मोबाइल फ़ोन के अगेंस्ट ऑप्टिमाइज करूंगा तो मैं चाहूँगा कि मैं इन कीवर्ड्स को भी यूज़ करूं ताकि गूगल को ये अंडरस्टैंडिंग हो जाए कि अगर मैं मोबाइल फ़ोन्स की बात कर रहा हूं तो मैं मोबाइल फ़ोन से रिलेटेड और भी वर्ड्स उस पर यूज़ कर रहा हूं। ये नेचुरल बिहेवियर में भी ऐसा ही होता है और गूगल भी यही चाहता है कि अगर आप इसको बिल्कुल नेचुरल वे में ऑप्टिमाइजेशन करें तो वो भी आपको पसंद करेगा, वो भी आपको पीनलाइज या पेनल्टी नहीं डालेगा, क्योंकि उसको ये लगता है कि अगर आप ज़्यादा जोर लगाएंगे, अगर आप ज़बरदस्ती करेंगे कंटेंट में कीवर्ड डालने की, तो हो सकता है कि वो आपको पसंद ना करे और वो आपको पेनलाइज करे, यानी कि आपकी रैंकिंग ड्रॉप कर दे। सो आपने ये ध्यान रखना है कि जब आप कोई भी कीवर्ड यूज़ करें उसके आप LSI words भी निकाल लें, कोई भी आप फ्री टूल यूज़ कर सकते हैं और उस तरह से आप LSI words use करके अपने पेज में उसको उसी तरह से ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं।